Hello friend, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Kumar software पे। ये मेरा jQuery से रिलेटेड सिक्स ट्यूटोरियल्स है। इस ट्यूटोरियल्स में हम लोग jQuery के mouse events देखने वाले हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि jQuery में कितने माउस इवेंट होते हैं। ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो यहाँ पे टोटल मैंने फाइव jQuery के mouse events लिए हैं। ये सब के पहले, इस सब के बारे में मैं पहले आपको थोड़ा बता देता हूँ। क्लिक का मतलब क्या होता है कि आप जब क्लिक मेथड्स पे क्लिक करोगे तो आपका वो इवेंट कॉल हो जाएगा। एक डीवीएल क्लिक है, मतलब कि डबल क्लिक करने पर आपका वो इवेंट कॉल हो जाएगा। थर्ड है आपका कॉन्टेक्स्ट मेनू। कॉन्टेक्स्ट मेनू का मतलब होता है राइट क्लिक, मतलब जब आप राइट क्लिक करोगे तो आपका इवेंट कॉल होनी चाहिए। माउस एंटर का मतलब होता है कि जैसे ही मैं कर्सर को उस किसी पर्टिकुलर जहाँ पर मैंने सेट किया है, अगर जैसे ही मैं कर्सर को लेकर जाऊंगा तो आपका ये फंक्शन कॉल होनी चाहिए। वैसे ही माउस लीव है, माउस लीव का मतलब हुआ कि जैसे ही मैं कर्सर को वहां से हटाता हूँ मेरा कॉल हो जानी चाहिए। तो इसको अच्छे से समझने के लिए मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूँ, प्रैक्टिकली आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए हम लोग इसको प्रैक्टिकली स्टार्ट कर देते हैं। ये मेरा वही प्रैक्टिकल है जो मैंने पिछले ट्यूटोरियल्स में मैंने आप लोग को बताया था। तो चलिए हम लोग यहाँ पर jQuery का प्रैक्टिकली करते हैं। तो मैंने आप लोग को बताया था कि jQuery का प्रैक्टिकल करने के लिए, मीन्स jQuery का कोडिंग करने के लिए आपको सबसे पहले स्क्रिप्ट टैग ओपन करनी है और यहाँ पर क्लोज करनी है, और उसके बाद आपको ये लाइन कंपलसरी लिखनी होती है। मतलब ये आपका jQuery का स्टार्टिंग पॉइंट है। अगर आपको jQuery का कोड करनी है तो आपको ये सबसे पहले लिखना है डॉलर डॉक्यूमेंट डॉट रेडी। इसका मीनिंग भी मैंने बता दिया था। अब मैं यहाँ पर jQuery का कोड करने जा रहा हूँ। अब मैं यहाँ पर पहला क्लिक इवेंट को कॉल करने जा रहा हूँ। तो इसके लिए मैं पहले लिखूंगा डॉलर और राउंड ब्रेस के अंदर में यहाँ पर मैं सिलेक्टर यूज करूंगा। तो मेरा सिलेक्टर मैं डबल कोट के अंदर में आईडी ले रहा हूँ ए बी सी, मेरा आईडी ए बी सी है। मैं इस ड्यू पे अप्लाई करने जा रहा हूँ, ये जो मेरा ड्यू है इस पे मैं अप्लाई करने जा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर डॉट दूंगा, यहाँ पर मैं इवेंट को कॉल करूंगा। पहला इवेंट है क्लिक, क्लिक राउंड ब्रेस, और इसके अंदर में मैं फंक्शन लिखूंगा और उसके बाद राउंड ब्रेस क्योंकि ये फंक्शन का नेम है, उसके बाद करली ब्रेस ओपन और क्लोज।
और यहाँ पर लास्ट में सेमी कॉलम। कहने का मतलब मेरा क्या है, ये दोनों में डिफरेंट क्या है, देखो दोनों मोस्टली सेम ही है। जो मैंने आपको अगर ये वाला फ़र्स्ट वाला अगर आपको लिखने आ गया तो आप ये भी इजीली लिख सकते हो, आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। जैसे देखो दोनों में कंपेयर, पहला वाला में मैंने क्या लिखा, डॉलर लिखा, यहाँ भी डॉलर है, यहाँ मैंने डॉक्यूमेंट लिखा, यहाँ पर मैंने हैश एबीसी लिखा। मैंने इस उस टाइम में बताया था कि डॉक्यूमेंट के जगह पर आप सीएसएस के कोई भी सिलेक्टर यूज करोगे, तो यहाँ पर मैंने कौन सा सिलेक्टर यूज किया, आईडी यूज किया। उसके बाद डॉट के बाद रेडी मैंने लिया, ये रेडी फ़ंक्शन है, यहाँ पर मैंने रेडी के जगह पर क्लिक इवेंट यूज किया और यहाँ पर मैंने फ़ंक्शन लिया, यहाँ भी मैंने फ़ंक्शन लिया, यहाँ भी राउंड ब्रेस, यहाँ भी राउंड ब्रेस, यहाँ करली ब्रेस, यहाँ भी मैंने करली ब्रेस। अब इसी के अंदर मैं मैं कोड करने जा रहा हूँ jQuery का। मैं चाहता हूँ, मेरा रिक्वायरमेंट क्या है, मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा ड्यू है, इस ड्यू पे मैं जैसे क्लिक करूँगा तो मेरा इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जानी चाहिए। तो इसके लिए मैं यहाँ पर कोड करूँगा। यहाँ पर फिर मुझे क्या करनी है, सीएसएस लगानी है, मतलब कि डोम को टारगेट करनी है। तो फिर मुझे क्या लिखना है, डॉलर राउंड ब्रेस के अंदर में मैं यहाँ पर लिखूंगा वही आईडी, आईडी के थ्रू मैं करने जा रहा हूँ ए बी सी, फिर डॉट। मैं सीएसएस के सीएसएस अप्लाई करने जा रहा हूँ तो मैं लिखूंगा सीएसएस और इसको राउंड ब्रेस के अंदर में प्रॉपर्टी और वैल्यू होती है। तो यहाँ पर मैं पहला प्रॉपर्टी में लिख, लिखने जा रहा हूँ, इसका मैं बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर। अब इसको मैं कॉमा देकर एक और इसका बैकग्राउंड कलर मैं रेड करने जा रहा हूँ, रेड। क्लियर है। अब इससे क्या होगा, ये जैसे ही मैंने ये लिखा, इससे क्या होगा कि जैसे ही इस पे मैं क्लिक करूंगा तो इसका कलर मेरा चेंज हो जाएगा। अब जैसे देखो क्लिक किया, मेरा इसका कलर बैकग्राउंड रेड हो चुका है। आई होप कि ये क्लिक फ़ंक्शन क्या हुआ, इस क्लिक फ़ंक्शन, एक क्लिक जो इवेंट्स है, इस क्लिक इवेंट के अंदर में ये फ़ंक्शन है, इस फ़ंक्शन के अंदर में मैंने ये jQuery का कोड लिखा जिसका मैं बैकग्राउंड कलर चेंज किया। वैसे मैं डबल क्लिक के लिए मैं दिखाता हूँ, तो डबल क्लिक के लिए मैं क्या करता हूँ, ये जो यहाँ से इसको यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लो, इसको कॉपी कर लो और यहाँ पर आप पेस्ट कर लो। इसको मैंने पेस्ट किया और यहाँ पर जो क्लिक है इसको डबल क्लिक करने है, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा D B L click, D B L click. अब ये जो मेरा कलर है इसको मैं रेड की जगह मैं ग्रीन कर देता हूँ। कहने का मतलब कि जब मैं डबल क्लिक करूंगा तो इसका कलर ग्रीन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं देखो इसको मैंने सेव किया। अब देखो इस पर क्लिक करूंगा तो इसका कलर रेड हो गया। अब मैं डबल क्लिक करने जा रहा हूँ, डबल क्लिक किया, इसका कलर ग्रीन हो चुका है। आई होप कि ये आपको समझ में आ रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि इस पर राइट क्लिक करूँ तो इसका कलर चेंज होनी चाहिए। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक और मैं इवेंट को कॉल कर लेता हूँ। तो जो आपने कॉपी किया है उसी को कॉपी यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर जो क्लिक है इसके जगह पर मैं सिर्फ कॉन्टेक्स्ट मेन्यू लिख देता हूँ। कॉन्टेक्स्ट मेन्यू का मतलब होता है राइट क्लिक, और यहाँ पर मैं जो कलर है इसको मैं इसको मैं ब्लू कर देता हूँ। ब्लू कर दिया। अब देखो ये जो आपने डबल कोट के अंदर में लिखा, आप यहाँ पर सिंगल कोट के अंदर में भी लिख सकते हो। क्लियर है? यहाँ सिंगल कोट तो यहाँ भी सिंगल कोट, और इसका प्रॉपर्टी वैल्यू दोनों सिंगल कोट में होनी चाहिए। क्लियर है? अभी फिलहाल डबल कोट में ही रहने देते हैं। अब इसका देखो, इसको मैंने सेव किया। अब इस पे राइट क्लिक करूंगा तो इसका कलर क्या होगा, ब्लू हो जाएगा। देखो राइट क्लिक किया, इसका कलर ब्लू हो चुका है। अब वैसे ही मैं एक और मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और इस पे मैं लिखता हूँ माउस इंटर। माउस इंटर का मतलब क्या हुआ कि जैसे ही इसका मैं कलर कर देता हूँ ऑरेंज। माउस इंटर का मतलब हुआ कि जैसे ही इस माउस को मैं उस ड्यूब पे लेकर जाऊंगा इसका कलर चेंज हो जाएगा। अब जैसे देखो मैं लेकर जा रहा हूँ, देखो लेकर गया, इसका कलर ऑरेंज हो चुका है। अब वैसे ही मैं एक और लास्ट का अप्लाई कर देता हूँ। वो लास्ट का आपका कौन सी है, माउस लीव। अब यहाँ पर मैं इसको माउस यहाँ पे लिखता हूँ माउस लीव। इसका कलर मैं कर देता हूँ, इसका कलर क्या करूँ, इसका कलर मैं ब्लैक कर देता हूँ। ठीक है, ब्लैक। इसको मैंने सेव किया। अब देखो अभी उस पर लेकर जाऊंगा तो इसका कलर क्या होगा, ऑरेंज होगा। ऑरेंज हो गया। अब जैसे ही यहाँ से कर्सर मैं हटाने वाला हूँ, इसका कलर ब्लैक हो जाएगा। देखो ब्लैक हो गया, समझ में आ रही है? ब्लैक है तो आपका अंदर का पार्ट नहीं दिख रहा है। अब इसको मैं क्या कर देता हूँ, इसका कलर कुछ और कर दो, येलो कर दो, येलो कर दिया। अब देखो यहाँ पर लेकर गया माउस, अब माउस को मैं हटा रहा हूँ, देखो येलो हो गया है ना। तो ये था आपका इवेंट। अब देखो क्लिक किया मेरा कलर रेड हो गया, डबल क्लिक किया मेरा कलर ग्रीन हो गया, राइट क्लिक किया मेरा ब्लू हो गया, और इस पे से लीव किया मेरा ऑरेंज हो गया, और इस पे मैं माउस लेकर जाता हूँ मेरा ऑरेंज हो जाएगा। क्लियर है? I hope कि आपको ये tutorial समझ में आ चुका होगा। इस ट्यूटोरियल्स में इतना ही। अब हम लोग नेक्स्ट ट्यूटोरियल्स में मिलने वाले हैं। जिनको ये लिखना है आप लिख सकते हो, तो इसमें रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। सिंपल सा आपको ये ध्यान रखनी है। अगर आपको ये तो लिखने आ गया होगा क्योंकि यह स्टार्टिंग पॉइंट होता है jQuery का। उसके बाद मैंने बताया था कि डॉक्यूमेंट के जगह पर आप कोई भी सीएसएस का सिलेक्टर यूज करोगे, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा रेडी फंक्शन के जगह पर मैंने क्लिक इवेंट यूज किया, इस फंक्शन ये फंक्शन से मैं वैसे ही ये लिख दिया मैंने। क्लियर है? I hope कि ये tutorial आप लोग को समझ में आ चुका होगा। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में। Thank you, bye bye.